नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आप सभी के एग्जाम को लेकर इस वक्त की तीन बड़ी खबर निकल के आ रही है, जो कि इस वीडियो में हम एक एक करके तीनों बड़ी खबरें आप लोगों को बताने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में तीन बड़ी खबरें आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि प्रूफ के साथ बताऊंगा, आप लोग खुद ही प्रूफ देख लीजिएगा, ठीक है। ये आज ही की तीनों बड़ी खबरें हैं। तो चलिए हम बढ़ते हैं पहली बड़ी खबर की ओर। तो दोस्तों जो पहली बड़ी खबर निकल के आ रही है वो आ रही है गोरखपुर यूनिवर्सिटी यानी दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय से, ठीक है। तो पहली बड़ी खबर ये है। अगली बड़ी खबर हम और भी जानेंगे, तो प्लीज़ वीडियो में पूरी तरह से बने रहिए। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि तीन बड़ी खबरें हम आप लोगों को बताने वाले हैं अलग-अलग यूनिवर्सिटी से। पहला इसमें देख दिया जा रहा है कि आज ही की खबर है, प्रूफ आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp GROUP मिल जाएगा, उससे ज्वाइन हो जाइएगा। तो उस पर मैं आप लोगों को आज के जो पेपर है, आज का न्यूज़ है, मैं डाल दूंगा, तो आप लोग खुद ही देख लीजिएगा, ठीक है, प्रूफ के साथ। और अगर आपके पास दैनिक जागरण का पेपर है तो उसमें भी आप लोग देख सकते हैं, आज ही की खबर है। तो चलिए इसमें लिखा है जून के प्रथम सप्ताह में हो सकती अंतिम वर्ष की परीक्षाएं। इसके बारे में पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा गया है कि दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में स्नातक अंतिम वर्ष व स्नातकोत्तर अंतिम वर्ष के शेष प्रश्न पत्र की परीक्षाएं जून के प्रथम सप्ताह में हो सकती हैं। परीक्षाएं परीक्षाएं कोरोना को लेकर जारी एडवाइजरी के अनुसार संचालित हो जा की जाएंगी। यह निर्णय शुक्रवार को परीक्षा समिति की ऑनलाइन बैठक में किया गया। बैठक की अध्यक्षता करते हुए कुलपति प्रोफेसर अजय कृष्ण सिंह ने कहा कि हमारे लिए विद्यार्थियों का जीवन आर्थिक महत्वपूर्ण है। सत्र विलंबित होगा तो उसे नियोजित किया जा सकता है। हम उन विकल्पों पर विचार कर रहे हैं जिससे आगामी सत्र को नियमित किया जा सके। बैठक में तय किया गया है कि अंतिम वर्ष की परीक्षा को प्राथमिकता दी जाएगी। यदि स्थिति नियंत्रण में रही तो अंतिम वर्ष की बची हुई परीक्षाएं जून के प्रथम सप्ताह में कराई जाएगी, जबकि शेष परीक्षाएं दूसरे चरण में होंगी। तो दोस्तों ये जो गोरखपुर यूनिवर्सिटी यानी कि दीनदयाल उपाध्याय यूनिवर्सिटी से विश्वविद्यालय से जो सूचना आई, इसमें बैठक हुई थी ऑनलाइन, ठीक है। ऑनलाइन अपनी वीडियो कॉलिंग पे बात हुई कि सभी अपने टीमों से जो भी उनके वहाँ के प्रोफेसर लोग हैं, ठीक है। तो उनमें ये बताया गया है कि अगर नॉर्मल रहा तो जून के प्रथम सप्ताह में परीक्षाएं कराई जाएंगी। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये खुद ही न्यूज आई, इसके माध्यम से कहा जा रहा है। नहीं तो आप लोग बाद में बोलने लगे कि सर आप तो बोल रहे थे जून में एग्जाम होंगे, जून में नहीं होंगे, नहीं हो रहे हैं। तो इसमें जो बताया जा रहा है मैं वही बता रहा हूँ आप लोगों को। आगे जो भी चेंजिंग होगी तो मैं आप लोगों को कोरोना के इफेक्ट के अनुसार मैं आप लोगों को अपडेट करता रहूँगा, कोई भी सूचना आएगी, ठीक है। हम बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। अगली बड़ी खबर दोस्तों आ रही है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे लिखा, ये भी आज ही की खबर है। मैं तीनों बड़ी खबरें आप लोगों को प्रूफ के साथ WhatsApp GROUP पे डाल दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे क्या लिखा है कि विश्वविद्यालय व कॉलेजों में नया सत्र 6 जुलाई से, ये आज के पेपर में है। यहाँ पर लिखा है यूपी के, यहाँ पर लिखा आप लोग खुद ही पढ़ लीजिए, यूपी के विश्वविद्यालय व डिग्री कॉलेजों में नया शैक्षणिक सत्र 2020-21 6 जुलाई से शुरू होगा। पहले स्नातक यूजी व परास्नातक पीजी व तृतीय वर्ष, द्वितीय व तृतीय वर्ष सहित सीनियर कक्षाओं के विद्यार्थी की कक्षाएं शुरू की जा रही हैं। यूजी व पीजी प्रथम वर्ष में दाखिला लेने वाले नौ प्रवेशित विद्यार्थियों की कक्षाएं 17 अगस्त से शुरू होंगी। वहीं पढ़ाई के घंटे कोर्स के अनुसार बढ़ाए जाएंगे और छुट्टियां भी कम होंगी। इस सत्र में आगे शीतकालीन अवकाश भी घटाया जाएगा। तो अगर इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो बेशक आप पढ़ लीजिएगा, हम आप लोगों को इसका जो डिटेल है वो WhatsApp GROUP पे डाल देंगे। और यहाँ पर जो पॉइंट में लिखा है ये पढ़ लेते हैं। यूजी व पीजी की सीनियर कक्षाओं की पढ़ाई शुरू होगी लॉकडाउन के बाद। तो इसमें कुल मिला के ये बताया जा रहा है कि यूपी की जितने भी विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेज हैं वहाँ पर शैक्षणिक जो सत्र है वो 6 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। अगली बड़ी खबर कौन सी आ रही है देखते हैं दोस्तों। अगली बड़ी खबर आ रही है कानपुर यूनिवर्सिटी से, यानी कि CSJMU। ठीक है, तो इसमें बताया जा रहा है 6 जुलाई से CSMJU का नया शैक्षणिक सत्र होगा। तो इसकी भी बैठक में यानी कि कानपुर यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर लोग हैं वहाँ के काउंसलर हैं, काउंसलर के द्वारा जो बैठे बैठ मीटिंग हुई उसमें ये बताया गया कि भले ही अभी छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय की वार्षिक परीक्षाएं स्थगित चल रही हैं, चल रही हूँ, पर अब बीबी यानी कि विश्वविद्यालय का नया शैक्षणिक 6 जुलाई से शुरू हो जाएगा। शुक्रवार को प्रमुख सचिव ने इस संबंध में निर्देश दे दिए हैं। विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर नीलम गुप्ता ने बताया कि 6 जुलाई से दूसरे, तीसरे, चौथे और पाँचवें वर्ष के छात्राओं की कक्षाएं शुरू कर, करा देंगे। सोमवार को इस संबंध में विश्वविद्यालय के सभी प्रशासनिक अफसरों के संग बैठक में बैठक भी करेंगे। वहीं पहले साल में प्रवेश लेने वाले छात्र छात्राओं की जो कक्षाएँ वो 17 अगस्त से शुरू हो जाएंगी। तो कुल मिला के इसमें भी नया शैक्षणिक वर्ष शुरू करने के बारे में बताया गया है। ठीक है, तो जो न्यूज़ आई थी मुझे लगा आप तक प्रोवाइड करना ज़रूरी है, क्योंकि आप हमसे जुड़े तो टाइम टू टाइम हम आपको एग्जाम संबंधित कोई सूचना है तो अपडेट कर दें। तो फिलहाल अभी इसमें प्रमोशन को लेकर कोई बात नहीं है, लेकिन जो अभी मैंने कल वीडियो डाली थी उसमें मैंने बताया था मुंबई यूनिवर्सिटी ने फाइनल डिसीजन ले लिया। वहाँ के शिक्षा मंत्री ने कह दिया है कि महाराष्ट्र के, ठीक है, महाराष्ट्र के शिक्षा मंत्री ने कह दिया है कि जितने भी कॉलेज हैं महाराष्ट्र के उसमें सभी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों को बिना एग्जाम के अगले क्लास में प्रोन्नत कर दिया जाए। तो फिलहाल अभी देखते हैं यूपी में तो फिलहाल अभी ऐसा कोई सीन नहीं आया, बट योजना बन रही है प्रमोट करने के बारे में, लेकिन अभी डिसीजन नहीं आया। फिलहाल जैसे भी कोई सूचना आती है हम आप लोगों को जरूर इन्फॉर्मेशन करेंगे। आपको किस यूनिवर्सिटी से संबंधित एग्जाम को लेकर सूचना चाहिए प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए।